Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeenHospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं पीरियड्स की इर्रेगुलरिटी के बारे में, यानी कि अनियमितताओं के बारे में। आपका पीरियड टाइम पे नहीं आता, ये बहुत बड़ा सवाल है, आपको बहुत परेशान करता है और आप इससे बहुत ज़्यादा पजल्ड रहती हैं। आपको पीरियड्स के स्पेसिफिक डेट नहीं पता होती कि कब आने वाला है और हमेशा दिमाग में बैक ऑफ द माइंड एक क्वेश्चन हमेशा चलता रहता है कि हाय मेरे पीरियड्स आने वाले हैं, कब आएंगे, क्यों नहीं आए हैं अब तक। और अगर आप सेक्सुअली एक्टिव हैं तो आपको ये लगता है कि कहीं pregnancy तो नहीं है। तो ये बहुत सारे सवाल हैं जिनका जवाब आज आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ इस पूरे वीडियो में आखिर तक। फ्रेंड्स, पीरियड्स की इर्रेगुलरिटी यानी अनियमितता के बारे में आप इसको इरेगुलर कैसे बोलेंगे, तो जो सबसे इंपॉर्टेंट इसका डिस्क्रिप्शन क्राइटेरिया है कि रेगुलर पीरियड्स किसको बोलते हैं। रेगुलर का मीनिंग होता है कि कोई भी चीज़ फिक्स इंटरवल पे रिपीट होना, यानी कि अगर आपका पीरियड 30 दिन के अंदर आता है, हर 30 दिन के अंदर, या फिर 35 दिन के अंदर, या 40 डेज़ के अंदर, यानी कि अगर आपका पीरियड किसी भी एक फिक्स इंटरवल पे रिपीट होता है तो आप उसको इरेगुलर नहीं बोल सकते, वो रेगुलर है। लेकिन हमारे दिमाग में एक हमेशा एक रहता है कि महीने के महीने पीरियड आना चाहिए, ये 28 दिन के अंदर पीरियड आना चाहिए, तो ये पॉसिबल नहीं है। 21 दिन से लेकर 35 दिन तक या 40 दिन तक अगर आपका पीरियड आ रहा है तो वो नॉर्मल कट ऑफ लिमिट्स के अंदर ही है। ऐसा नहीं हो सकता कि हर लेडी का पीरियड फिक्स 28वें दिन पे आए या हर लेडी का पीरियड फिक्स 30 दिन पे आए, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इतनी बड़ी जनसंख्या, इतने लोग हैं, तो सबका एक फिक्स इंटरवल नहीं हो सकता है। सबके अपने अपने बॉडी का अपना मेटाबॉलिज्म होता है, अपना सिस्टम होता है, तो उसी के हिसाब से आ, उसका पीरियड्स आते हैं। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि रेगुलर पीरियड्स का मीनिंग ये होता है कि आपका पीरियड एक फिक्स इंटरवल के बाद रिपीट होता है। वो डेट का इंटरवल चाहे से 25 दिन हो सकता है, 30 दिन हो सकता है, 35 दिन हो सकता है, 40 दिन हो सकता है या 45 दिन भी हो सकता है। तो is it absolutely normal? Yes, बिल्कुल नॉर्मल है। जितने भी डेज़ में आपका पीरियड आ रहा है तो उसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन चिंता कब करनी चाहिए कि अगर आपको 21 दिन से भी कम में पीरियड आ रहा है, यानी कि 15 से 20 दिन के अंदर ही पीरियड आ रहा है, तो इसको हम फ्रिक्वेंट पीरियड बोलते हैं, यानी कि जल्दी जल्दी पीरियड आना या महीने में 2 बार पीरियड आना। अगर आपके इतने जल्दी पीरियड आते हैं तो आपको ब्लड लॉस बढ़ जाता है और आपके शरीर में खून की कमी हो सकती है या फिर और कोई बीमारी हो सकती है जिसको कि रूल आउट करना या पता करना ज़रूरी होता है। दूसरा जो सवाल आता है कि आखिर पीरियड रेगुलर टाइम पे नहीं आता हो, यानी कि आपका फिक्स इंटरवल पर नहीं आके कभी 30 दिन पे आ रहा है, कभी 35 दिन में आ रहा है, कभी 40 दिन पे आ रहा है या कभी 25 दिन पे आ रहा है। ये एक पॉसिबिलिटी है कि किसी किसी का फिक्स इंटरवल पे नहीं आता है।
अब उसमें अगर आपका रेगुलरली अगर ऐसा होता है कि हर बार ही आपका पाँच दिन पहले आ जाता है पीरियड, यानी कि अगर आज आपका तीस तारीख को पीरियड आया और अगली बार आपका पच्चीस तारीख को आ रहा है, यानी कि आपका पच्चीस दिन का साइकिल हो गया है, तो वो भी एक नॉर्मल चीज़ है। लेकिन अब कभी चढ़ता है कभी कम होता है तो फिर आपको एक बार इवेल्युएशन की ज़रूरत है। ये जनरली हार्मोन्स की गड़बड़ के कारण होता है कि या तो पीसीओडी हो सकता है, या थायराइड हार्मोन का प्रॉब्लम हो सकता है, या कोई प्रोलैक्टिन का प्रॉब्लम हो सकता है, या कोई एल एच एफ एस एच का, यानी कि जो ओवरी के हार्मोन्स होते हैं, गोनेडोट्रोपिन्स होते हैं, उनका कोई प्रॉब्लम हो सकता है। तो उसके लिए फिर ब्लड टेस्ट की रिक्वायरमेंट पड़ती है। तो आप जब भी ब्लड टेस्ट की रिक्वायरमेंट हो या ऐसा कुछ एबनॉर्मेलिटी हो तो डॉक्टर से मिलें, अपने लेवल पे कोई टेस्ट नहीं करवाएं, डॉक्टर से सलाह लें, डॉक्टर जैसे आपको एडवाइस करता है वो ही फॉलो करें, क्योंकि सेल्फ ट्रीटमेंट या सेल्फ मेडिकेशन कभी भी आपको बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित हो सकता है। क्योंकि डॉक्टर बनने में आप भी जानते हैं कि पंद्रह साल लगते हैं, तो डॉक्टर अगर पंद्रह साल की पढ़ाई करके आपको कोई एडवाइस दे रहा है तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छी एडवाइस मिलने वाली है। अगर आपका पीरियड इस तरीके से आता है कि तीन तीन महीने में नहीं आ रहा, दो दो महीने में नहीं आ रहा, या अपने आप से आता ही नहीं, आपको कोई मेडिसिन लेनी पड़ रही है और आपके शरीर का वज़न बढ़ रहा है, या चेहरे पर अनवांटेड हेयर्स हैं, यानी कि कुछ कुछ ऐसे बड़े बड़े बाल्स निकल, हेयर्स निकल रहे हैं, तो ये हो सकता है कि पीसीओडी हो। तो ये इस तरीके के अगर लक्षण हैं तो भी आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, ताकि ये कंफर्म हो सके कि आपको पीसीओडी है या नहीं है। और पीसीओडी है या नहीं है इसका पता सोनोग्राफी से चलता है। तो एक सोनोग्राफी और कुछ ब्लड टेस्ट आप करवाएंगे तो आपको पता चल पाएगा कि पीसीओडी है या नहीं है। क्योंकि पीसीओडी के जन, के अंदर जनरली क्या अंडा बनता तो है लेकिन फूटता नहीं है, और अंडा नहीं फूटता तो ईस्ट्रोजन से जो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का चेंजेस जो आना था वो नहीं आता है, और अनअपोज्ड ईस्ट्रोजन की स्थिति चलती रहती है, यानी कि प्रोजेस्ट्रॉन नहीं आता है तो प्रोजेस्ट्रॉन नहीं आने के कारण पीरियड टाइम पे नहीं आता है, और धीरे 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 अंदर एंडोमेट्रियम का लेयर ईस्ट्रोजन के इफेक्ट में ग्रो करता रहता है, और तब तक ग्रो करता है कि जब तक कि वो सेल्फ सस्टेन है, और जैसे ही वो सेल्फ सस्टेन नहीं होता, शेड ऑफ हो जाता है, तो पीरियड आ जाता है। और ये जो पीरियड आता है बिल्कुल अनप्रेडिक्टेबल होता है, हमें नहीं पता होता कि कब पीरियड आने वाला होता है। ये बहुत ही एबनॉर्मल सिचुएशन हो सकती है अगर आप इसके लिए प्रिपेयर नहीं हैं। तो पीसीओडी अगर आपको है तो definitely you should always carry your tampon और pads whenever you want और you require, you should use that. लेकिन अगर आपको पीसीओडी है तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना चाहिए। पीसीओडी का इलाज मुश्किल है, पर ऐसा नहीं है कि असंभव है, उसका इलाज नहीं है, ऐसा नहीं है। आजकल बहुत अच्छी मेडिकेशंस आ गई हैं, उससे आप अपना पीसीओडी का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। और इसके अलावा इसमें अंदर अगर आप जो 21 दिन की पीरियड रेगुलराइजेशन वाली जो मेडिसिन होती हैं, तो अगर वो लेती हैं तो डेफिनेटली आपका पीरियड टाइम पे आता रहेगा, पीरियड बहुत ज़्यादा हैवी नहीं होगा। आपके चेहरे पर जो पिंपल्स की समस्या पीसीओडी के साथ किसी किसी को होती है वो भी कम हो जाएगी, और जो अनवांटेड हेयर्स हैं वो भी काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाएंगे।
तो ये अगर आप डॉक्टर से मिलकर ट्रीटमेंट लेते हैं, पीसीओडी का मेडिसिन और जो हार्मोनल कंट्रोल की, यानी कि जो ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन की कंबाइंड पिल्स आती हैं जो कि कॉन्ट्रासेप्टिव में भी काम आती हैं, तो वो अगर आप लेती हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट हो सकते हैं। एक हमने वीडियो भी बनाया है कि ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स के क्या-क्या बेनिफिट हैं, उसके 10 बेनिफिट हमने बताए हैं, तो आप सरप्राइज़ होंगे कि इन गोलियों के इतने ज़्यादा बेनिफिट हो सकते हैं। तो please go through with that video, वो आपके लिए बहुत काम का हो सकता है। अब आपका पीरियड अगर आता है, बहुत कम आता है और कभी-कभी बहुत हैवी आता है, तो ये बहुत इरेगुलरिटी है पीरियड के अंदर, तो भी आपको इवेल्युएशन की ज़रूरत है। जनरली हार्मोनल इफेक्ट होता है, लेकिन अगर आपने कभी कभार पहले कोई डीएनसी कराई है या और कोई बीमारी, बच्चेदानी के अंदर कोई ट्यूबरक्लोसिस हो गया है, तो उसकी वजह से भी ये इरेगुलरिटी हो सकती है। तो आप डॉक्टर आपको इवेल्युएट करके ही पर्सनली आपके पूरे साइन सिम्टम्स, आपके जो प्रॉब्लम्स हैं वो, आपकी पिछली रिपोर्ट्स हैं और आपके जो पिछले कोई प्रोसीजर्स हुए हैं, उन सबको इवेल्युएट करके फिर आपको डायग्नोसिस देगा। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो पीरियड से संबंधित हो सकती हैं। जनरली यही कहा जाता है कि डॉक्टर से मिलने के बाद ही इनका समाधान हो सकता है, लेकिन मोटे तौर पर अगर अपने को ये पता चल जाता है कि क्या नॉर्मल है और क्या एबनॉर्मल है, ताकि आप ये रूल आउट कर पाएँ कि मुझे कब डॉक्टर के पास जाना है। तो हमारा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य इतना ही है कि आप अपने आप से ये इवेल्युएट कर सकें कि आप कब तक घर पर किसी चीज़ का ट्रीटमेंट कर सकते हैं या ये चीज़ एबनॉर्मल है, आप इसको रियलाइज़ करें, महसूस करें, पता करें और डॉक्टर से सलाह लें ताकि आपकी सेहत का नुकसान ना हो। अगर आपको इस वीडियो में कुछ और पूछना हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपसे फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। नमस्कार।